जय हिंद। दोस्तों, आज के सेशन का टॉपिक पढ़ के आपको बड़ा अजीब लग रहा होगा। एक इंसान UPSC civil services exam जैसा एग्जाम क्रैक करता है, उसके बाद IAS में ज्वाइन करता है, उसके बाद IAS से रिजाइन करके दोबारा एग्जाम की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देता है। आप सोचोगे ऐसा कैसे पॉसिबल है? इस दुनिया के अंदर हर वो चीज़ पॉसिबल है जो आप सोच नहीं सकते हो। ह्यूमन मेंटेलिटी इतनी डायनामिक है, वो हर चीज़ को पॉसिबल कर सकती है। आज के सेशन में हम समझेंगे कि इस तरह का सिनेरियो कैसे पॉसिबल है। कुछ एक रेयर केसेस में इस तरह के इंसिडेंट्स भी हो रखे हैं। और आज के सेशन से आपको सिर्फ एक स्टोरी ही नहीं पता चलेगी, एक, एक रीजन ही नहीं पता चलेगा इस तरह की सिचुएशन के लिए, बट आपको दो बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन्स भी मिलेंगे। सो, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि इस तरह का सिनेरियो क्यों हुआ होगा। अनडाउटेडली IAS जॉब हमारी कंट्री की one of the best job है, बट स्टिल कई बार हम सुनते हैं कि इस IAS ऑफिसर ने रिजाइन कर दिया। कोई भी एक्स वाई जेड रीजन हो सकता है, चाहे स्टार्टअप शुरू करने के लिए या प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने के लिए, बट civil services में दोबारा अपीयर होने के लिए IAS से रिजाइन करना, ये शायद आपने बहुत रेयरली ही सुना होगा। इस केस में ये चीज़ तो क्लियर है कि ये इंसान IAS से सेटिस्फाइड नहीं था, बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं था। इसका माइंड बिल्कुल क्लियर हो गया था, भाई मैं इस जॉब में नहीं रहूंगा। ऐसा क्यों होगा? कई फैक्टर्स की वजह से हो सकता है। उन फैक्टर्स को सबसे पहले डिस्कस करते हैं। अब ये सारे के सारे फैक्टर्स भी एप्लीकेबल हो सकते हैं, इनमें से कुछ भी हो सकते हैं या एक भी हो सकता है। कोई एक फैक्टर बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर गया उसके माइंड पे, बट हम सारी पॉसिबिलिटीज को एक बार एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला, अलॉटेड काडर। कई लोग जब IAS की प्रिपरेशन करते हैं तो ये चीज़ नहीं दिमाग में रखते हैं कि जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा इतनी मेहनत करने के बावजूद, तो आपको इंडिया में कोई भी काडर मिल सकता है। उस टाइम आप ये चीज़ नहीं असेस करते खुद के रिगार्डिंग कि क्या मैं इंडिया में कहीं भी सर्व कर सकता हूँ। हर इंसान अलग टाइप का होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको होता है मुझे जस्ट IAS की जॉब करनी है, चाहे मैं इंडिया में कहीं भी सर्व करूं, मैं हर जगह एडजस्ट कर लूंगा। बट कुछ लोग इतने एडजस्टिंग नेचर के नहीं होते हैं, उनमें उनका कसूर नहीं होता, बट उनकी अपब्रिंगिंग या उनकी नेचर इस टाइप की होती है, क्योंकि हर इंसान यूनिक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, बट आपको पता तो होना चाहिए ना कि आपके लिए क्या चीज़ सही है, क्या आपकी प्रायोरिटी है, क्या आपका कंफर्ट जोन है। सो, अगर आपको पहले ये चीज़ रियलाइज ही नहीं हुई कि मैं एक दूसरी स्टेट में जाके अपनी स्टेट से बहुत ज़्यादा दूर किसी और कल्चर में जाके जल्दी एडजस्ट नहीं कर पाऊंगा, और बाद में आपको रियलाइज़ हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आपको अंदर से परेशान कर सकती है। ऐसा नहीं है कि जिस इंसान ने इस टाइप का डिसीजन लिया है उसी को ये चीज़ परेशान कर रही है। बहुत से ऑफिसर्स होते हैं जिनको इस चीज़ से बाद में दिक्कत होती है, बट क्योंकि एक IAS का टैग लगा हुआ है सोसाइटी के अंदर, हम एक IAS ऑफिसर हैं तो अब तो हम सोच ही नहीं सकते इसको छोड़ने की, और इससे बड़ी नौकरी तो हिंदुस्तान में है ही नहीं, तो ये छोड़ेंगे तो फिर कहाँ जाएंगे। सो, इस मेंटेलिटी की वजह से वो अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को दबा के नौकरी करते चले जाते हैं। सो, एक रीजन तो ये हो सकता है कि आप अपने अलॉटेड कार्डर से खुश नहीं हो। दूसरा, पब्लिक डीलिंग। IAS आईपीएस जैसी जॉब में बहुत ज़्यादा पब्लिक डीलिंग है, दिन रात पब्लिक डीलिंग है। अब कुछ लोगों को ये भी नहीं पता होता कि मैं पब्लिक डीलिंग के साथ कंफर्टेबल हूँ या नहीं। वो तो जस्ट वीडियोस में सोशल मीडिया पर देख लेते हैं कि ठीक है, एक आईएएस आईपीएस ऑफिसर चल रहा है, उसके पीछे लोग चल रहे हैं, वो सब देख के आप कई बार अट्रैक्ट हो जाते हो। बट आपको उन सब लोगों की ग्रीवांसेस भी सुननी है, उनको एड्रेस भी करना है, सॉल्यूशन भी निकालना है, अप्रोप्रिएट एक्शन भी लेने हैं। तो पब्लिक डीलिंग तो बहुत ज़्यादा रहेगी। अगेन अलग अलग नेचर होती है, हो सकता है पब्लिक डीलिंग के साथ कंफर्टेबल हो, उसको एंजॉय करो। बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको पहले पता ही नहीं होता कि हम पब्लिक डीलिंग के साथ इतने कंफर्टेबल है ही नहीं है, वो परेशान होना स्टार्ट हो जाते हैं। कई बार रिग्रेट करने लग जाएंगे कि काश मैं दूसरी सर्विस में होता जिसमें पब्लिक डीलिंग एक लिमिट में होती। अपने किसी बैचमेट से पूछने लग जाएंगे, आईआरएस वाले से पूछने लग जाएंगे कि तेरे यहाँ कितनी पब्लिक डीलिंग है, वो कहेगा कि मेरे बहुत ज़्यादा नहीं है, तो सोचेंगे हाँ मेरे लिए तो ये ज़्यादा बढ़िया सर्विस थी। तो कंपैरिजन शुरू हो जाता है माइंड में। सो इस तरह के थॉट्स भी आते हैं। इसके अलावा अननेसेसरी इंटरफेरेंस। देखो, जब आप आईएएस आईपीएस में हो तब आप स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम करोगे। अब स्टेट गवर्नमेंट का दायरा उस स्टेट तक होता है। सेंट्रल civil services के अंदर जो दायरा है वो कितना बड़ा है, आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर काम कर रहे हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ज्यूरिसडिक्शन कितना बड़ा है, पूरे कंट्री पे है। तो स्टेट में काम करते हुए कई बार आपको लगता है कि मैं कई टाइप की अननेसेसरी इंटरफेरेंस फेस कर रहा हूँ, मैं कुछ करना चाहता हूँ तो कई बार मैं उस चीज़ को एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहा हूँ, मैं अपना इनोवेटिव माइंड चलाने की कोशिश कर रहा हूँ तो उस तरह से नहीं कर पा रहा हूँ, कोई ना कोई इंटरफेरेंस हो रही है। तो ऐसे केस के अंदर भी आप कई बार फ्रस्ट्रेटेड फील कर सकते हो। अब ये भी अपनी अपनी एक प्रायोरिटी है। कुछ लोगों को होता है कि ठीक है जैसे सिस्टम चल रहा है उस तरह से चलने दो, मुझे अपना इनोवेटिव माइंड चला के क्या करना है। बट कुछ लोगों को होता है कि नहीं, मैं अपना इनोवेटिव माइंड चलाऊं जब काम करूं। अब अगर उसमें इंटरफेरेंस होती है तो वो अंदर से कहीं ना कहीं अच्छा फील नहीं करते हैं, तो एक रीजन ये हो सकता है। उसके अलावा एक्सट्रीमली नेगेटिव पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है, किसी ऑफिसर के साथ फर्स्ट सेकंड पोस्टिंग में अर्ली करियर में ही कोई ऐसा पर्सनल एक्सपीरियंस हो जाए जो कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो, उसने कभी एक्सपेक्ट ही ना किया हो इस तरह का एक्सपीरियंस। अब वो अनफॉर्चुनेटली उसके साथ हो गया और सडनली वो चीज़ उसका एक माइंडसेट चेंज कर दे पूरी सर्विस के रिगार्डिंग, पूरे करियर के रिगार्डिंग। तो ये भी चीज़ जो है वो आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकती है। एक इंसान के लिए वो एक्सपीरियंस नेगेटिव हो सकता है, दूसरे को इतना ज़्यादा फर्क ना पड़े, अगेन नेचर पे डिपेंड करता है। इसके अलावा ओवर एक्सपेक्टेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेजॉरिटी जो बच्चे हैं वो आईएएस आईपीएस की जब प्रिपरेशन करते हैं ओवर एक्सपेक्टेशंस लेके करते हैं, क्योंकि बाहर की एक ग्लैमरस लाइफ ही तो देखी होती है, चाहे आसपास किसी ऑफिसर को देखा हो, स्कूल कॉलेज में किसी ऑफिसर को देखा हो, सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा जो एक ग्लैमर दिखाया जाता है, तो एक्सपेक्टेशंस का लेवल ओवर हो जाता है। दिखता ही सिर्फ ये है कि बस इस तरह से एक ग्लैमरस लाइफ चलेगी, अंदर के काम के रिगार्डिंग तो कोई नॉलेज होती नहीं है।
तो कई बार आपकी जो ओवर एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो भी आपको ख़राब करती हैं। कई बार आप ओवर एक्सपेक्ट करके जाते हो बट अंदर जब आपको चीज़ें एग्जैक्टली वैसी नहीं मिलती हैं, थोड़ी डिफरेंट मिलती हैं, तो आप बहुत जल्दी कई बार फ्रस्ट्रेशन फील करना स्टार्ट कर देते हो। तो वहाँ गलती कहीं ना कहीं आपकी है, क्योंकि आपने इमेच्योरिटी में ओवर एक्सपेक्टेशंस रखी हैं, चीज़ों को पहले समझा नहीं है, एक्चुअल वर्क प्रोफाइल को नहीं समझा। इसलिए मैं बोलता हूँ हमेशा जिस भी फील्ड में आप एंटर कर रहे हो पहले उसकी बारीकियों को जानो। लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है इम्प्रॉपर सेल्फ असेसमेंट। ये तो बहुत मेजोरिटी बच्चे लैक करते हैं, बहुत बच्चे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को ले लो, बच्चे लैक करते ही करते हैं। उनको पता ही नहीं है हमारा विजन क्या है, क्या हमारी प्रायोरिटीज हैं, क्या हमारा कंफर्ट जोन है, कोई चीज़ हमें खुशी देती है या नहीं देती है, किस तरह का काम हमें करना है लाइफ के अंदर, कुछ नहीं पता, जस्ट एक भेड़ चाल में लगे हुए हैं। तो कभी टाइम ही नहीं निकाला कि बैठ के अपना सेल्फ असेसमेंट कर लें कि जो चीज़ की हम तैयारी कर रहे हैं इसमें जो आगे चल के काम करना पड़ेगा वो चीज़ हमें खुशी देगी या नहीं देगी। जब सेल्फ असेसमेंट प्रॉपर नहीं होता है तो कुछ फैक्टर जो ऊपर हमने डिस्कस किए थे इसी में से निकल के आते हैं, जैसे कि अलॉटेड कार्डर हमने डिस्कस किया था, पब्लिक डीलिंग वाला किया था, ओवर एक्सपेक्टेशंस, ये सब के सब इम्प्रॉपर सेल्फ असेसमेंट से ही डिराइव हुए हैं। सो प्रॉपर सेल्फ असेसमेंट बहुत जरूरी है। अब ये सारे फैक्टर्स या इनमें से कुछ फैक्टर्स बहुत से कैंडिडेट्स के दिमाग में आते हैं जब वो कोई भी सर्विस ज्वाइन करें। अब उसके बाद क्या होता है, मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स, मान लो अब ias में जो बच्चा है वो एक जो सोशल प्रेशर है, एक सोसाइटी में जो एक इमेज है ias ऑफिसर की, वो उसके दिमाग पे इतनी हावी होती है कि वो सोचता भी नहीं है इस चीज के बारे में कि मैं कुछ और अब सोच लूं, ये अब एंड ऑफ द वर्ल्ड है। सो, वो हिम्मत ही नहीं करता। इनमें से कोई भी फैक्टर उसको अंदर से चाहे दबा रहा हो, अनकंफर्टेबल फील करा रहा हो, बट वो सोचेगा ही नहीं। वो बच्चा सोचता कि मैंने UPSC civil services exam जैसा एग्जाम क्रैक किया और ias की जॉब जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा हाई स्टेटस वाली जॉब है वो ज्वाइन की, तो अब ये चीज़ तो मैं सपने में भी नहीं सोच सकता हूँ कि मैं इसको छोड़ूं और कोई अपना काम शुरू करूँ या प्राइवेट सेक्टर में जाऊँ या फिर दोबारा इस एग्ज़ाम को दूं किसी और नौकरी के लिए। लोग क्या कहेंगे उस केस के अंदर, ये लोग क्या कहेंगे वाली बीमारी तो हमारे सबके दिमाग पे बहुत हावी रहती है। ये सबसे बड़ी बीमारी है और सबसे बड़ा डिप्रेशन का कारण भी यही एक बीमारी है। अगर ये हट जाए ना तो हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत शांति हो जाए, बट आप लोग समझते नहीं हो। इस बीमारी को दूर करना पड़ेगा अगर ज़िंदगी के अंदर शांति चाहिए। अब रेयर केसेस में क्या होता है कि कुछ एक जो youngsters हैं, कुछ एक ऑफिसर्स जो हैं वो बोल्ड स्टेप ले लेते हैं। वो सोचते हैं लोग क्या कहेंगे, ये चीज़ जाए भाड़ में, मुझे अपना एक कंफर्ट जोन चाहिए, मेरी आगे इतनी लंबी ज़िंदगी है, मुझे वो अच्छे से जीनी है, मुझे अपने ऊपर भरोसा है, मुझे अपनी कैपेबिलिटी पे भरोसा है। तो कोई अपने स्टार्टअप के लिए कई बार रिज़ाइन कर देता है, कोई प्राइवेट सेक्टर के लिए रिज़ाइन कर देता है, किसी एक्स वाई जेड रीज़न के लिए रिज़ाइन कर देता है। और रेयर केसेस में हो सकता है कि कोई बच्चा ये सोच ले कि मैंने असेसमेंट किया है, अपने बैचमेट से मैं मिला हूँ, उनका मैंने वर्क प्रोफाइल अब क्लोजली देखा है, तो मुझे ऐसा लगता है मेरे लिए आईआरएस टाइप जॉब एक बेटर जॉब है या कोई और भी जॉब हो सकती है। तो वो सोचता है कि ठीक है, अब मैं अपनी जॉब से एक बार रिजाइन करूंगा, बोल्ड स्टेप लूंगा। अब आप सोचोगे ये भी तो हो सकता है कि वो रिजाइन ना करे, ऐसे ही दोबारा एग्जाम में अपीयर हो जाए। नहीं, इसके लिए आप जो UPSC की नोटिफिकेशन होती है उसके अंदर जो एक पैरा होता है restrictions on applying for the examination, अगर आप इस पैरे को ध्यान से पढ़ोगे तो इसमें क्लियरली लिखा है कि अगर आप IAS या आईएफएस मतलब इंडियन फॉरेन सर्विस, इन दोनों सर्विस के अंदर ज्वाइन कर चुके हो तो उस केस में आप UPSC civil services exam नहीं दे सकते। अगर आप दोगे भी तो आपको अपॉइंटमेंट के लिए कंसिडर नहीं किया जाएगा। सो, ये कंडीशन है। अगर आप IAS या आईएफएस में हो तो आप बिना रिजाइन किए दोबारा एग्जाम नहीं दे सकते। सो रेयर केसेस में कई बार ऐसा होता है कि कोई कैंडिडेट ऐसा है जिसको अब क्लियर हो गया है ज्वाइन करने के बाद कि मैं पूरी जिंदगी IAS में नहीं रह सकता, मुझे आईआरएस ज्वाइन करना है या कोई और जॉब ज्वाइन करनी है, बट रहना मुझे ग्रुप ए सिविल सर्वेंट ही है। तो ऐसे केस में हो सकता है वो एक बोल्ड स्टेप ले ले और सोच ले कि ठीक है, मुझे क्लैरिटी है कि मैं IAS में पूरी जिंदगी कंटिन्यू नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ से कर रहा हूँ रिजाइन, दोबारा एग्जाम दूंगा, हो गया तो मैं ये सर्विस ज्वाइन कर लूंगा। हो सकता है उसके माइंड में कोई प्लानिंग हो कि अगर नहीं भी हुआ तो मैं कोई एक थर्ड चीज करूंगा, बट मुझे ये क्लैरिटी है कि मुझे IAS में कंटिन्यू नहीं करना है। सो, अपनी अपनी एक प्लानिंग होती है। बट ऐसे केस में मजाक उड़ाने की बजाय आपको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उस इंसान ने अपनी आत्मा की सुनी, एक बोल्ड स्टेप लिया है। ये कोई छोटा स्टेप नहीं है, बहुत बड़ा स्टेप है। सो अप्रिशिएट करना चाहिए। आज के सेशन से आपको दो इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन सीखने हैं, आपकी पूरी जिंदगी काम आएंगे। एक तो नोइंग योरसेल्फ। लाइफ में कुछ भी करने जा रहे हो, कोई भी बड़ा डिसीजन लेने जा रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि आप क्या हो। जब तक ये नहीं पता होगा ना, आपके सारे के सारे डिसीजंस लाइफ में बिल्कुल गलत होंगे। चाहे करियर को लेके हो, चाहे आपकी मैरिज को लेके हो, चाहे किसी भी चीज से रिलेटेड हो, सब गलत होंगे अगर आप खुद को ही नहीं जानते कि आपकी प्रायोरिटीज क्या है, किस टाइप की आप लाइफ चाहते हो। अपना कंफर्ट जोन आइडेंटिफाई करो। ठीक है, बोलते हैं कि आपको आगे बढ़ने के लिए कंफर्ट जोन से बाहर जाना पड़ता है, बट जिस कंफर्ट जोन को छोड़ के आप बाहर जा रहे हो, जो उसके बाद अचीव करोगे, वो तो फाइनली चीज आपको खुशी दे, वो तो आपके लिए कंफर्टेबल लाइफ बनाए। आज की डेट में हम सोचते हैं ठीक है, हम अपना कंफर्ट जोन छोड़ के मेहनत करेंगे सो डैट हमारा ये ड्रीम पूरा हो। बट अगर आपको लग रहा है कि ठीक है, मैं जिस चीज में चला गया हूँ वो पूरी जिंदगी ही मेरे एक कंफर्ट जोन से बाहर की चीज है, तो वो कोई अकलमंदी नहीं है, वो आपको असेस करना पड़ेगा। सो सबसे पहले फ्री टाइम में बैठ के खुद का असेसमेंट किया करो। और ये नहीं है ये वन टाइम एक्सरसाइज है, ये पीरियोडिक असेसमेंट है, क्योंकि हमारी प्रायोरिटीज, हमारी मेंटेलिटी जो है वो बड़ी डायनामिक है, वो चेंज होती रहती है विद टाइम। सो ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा don't care about others thinking, लोग क्या बोलेंगे ये बीमारी दूर कर लो अपनी ज़िंदगी से। अदरवाइज चाहे IAS में चाहे आईपीएस में किसी भी चीज़ में चले जाओ, चाहे अपना स्टार्टअप खड़ा कर लो, कुछ भी कर लो, ज़िंदगी में खुश नहीं रहोगे। ज़िंदगी में खुशी लाना चाहते हो, डिप्रेशन से दूर रहना चाहते हो, तो लोग क्या कहेंगे वाली बीमारी से बच के रहो, सबसे खतरनाक बीमारी है। बहुत सी सिचुएशंस में हमें पता होता है कि हम इस चीज़ की वजह से सफ़र कर रहे हैं, ये चीज़ ने हमारी ज़िंदगी ख़राब करके रखी हुई है, बट स्टिल लोग क्या कहेंगे इस वजह से हम उसको सहते चले जाते हैं और इतनी जो खूबसूरत ज़िंदगी मिली है उसको बस काटते चले जाते हैं और एक दिन ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। और लास्ट मोमेंट्स में हम जाके रियलाइज़ करते हैं कि ये ज़िंदगी जस्ट हम काट के जा रहे हैं, और सिर्फ एक रीज़न की वजह से कि पूरी ज़िंदगी हम ये सोचते रहे कि लोग क्या कहेंगे, और आपके इन लास्ट मोमेंट्स के अंदर वो लोग आपके आसपास भी नहीं होते हैं। सो, दोस्तों, आपको मुझे प्रॉमिस करना है इन दी कमेंट्स कि ये दो चीज़ें आप अपनी ज़िंदगी में लाओगे। जो पहली चीज़ है नोइंग योरसेल्फ, अगर लाओगे तो ज़िंदगी में कोई भी मेहनत करोगे तो उसके आउटकम को अच्छे से एंजॉय करोगे। कभी भी ये नहीं फील करोगे कि मैंने इतनी मेहनत की और उसका जो एक आउटकम था, जो एक उसकी फाइनल डेस्टिनेशन थी, मैं उसमें जाके खुश ही नहीं हूँ। और उसके अलावा अगर आपसे कभी गलती से एक गलत डिसीजन हो भी जाता है तो ये नहीं है कि उस डेस्टिनेशन पे ही खड़े रह जाओ, उस आउटकम पे ही खड़े रह जाओ। दुनिया की परवाह किए बिना आप अपना डिसीजन आगे सही कर सकते हो, उस चीज को रेक्टिफाई कर सकते हो, रेदर देन किसी तरह वो जिंदगी काटते चले जा रहे हो। अगर आप इन दो चीजों को अच्छे से अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट कर लोगे तो डेफिनेटली जिंदगी के लास्ट मोमेंट्स में आप यही सोचोगे कि मैं इस दुनिया में आया था तो एक क्वालिटी लाइफ जी के जा रहा हूं। जय हिंद।